दस साल में बचाए 28,000 से ज्यादा कच्छुएं लखनओ की अरोणी मासी आज भी कच्छुआ मगरमच और गंगा डॉल्फिन को बचाने का काम लगातार कर रही है मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ था टर्टल कॉंजर्वेशन फील में इन 2012 वो एक बेसिक ट्रिप था जो लखनो में एक उक्रेल घरियाल रिहाबरेटेशन सेंटर है जिसको विजिट करने आई थी मैं बस फिर क्या था जलियल जीवन में दिर्चस्पी रखने वाली अरूणिमा ने नौकरी की बजाए जलियल जीवों के सरक्षन पर काम करने का फैसला लिया बनविभाग और टर्टल सर्वाइवल एलाइन्स के साथ काम करके उन्होंने कच्छों की दस से ज्यादा विलुक्त होती प्रजातियों के लिए एस्योरेंस कॉलोनिया बनाई है जहां वह अब तक 28,000 से ज्यादा कच्छों को सरक्षित कर सुरक्षित जगह उपर पहुँच चुकी है जजबा ऐसा है कि अरूणिमा जलियल जीवों की जान बचाने के लिए तशकरों से भी भीड़ जाती है और अगर देखा चाये तो कच्छों के उपर सबसे बड़ा जो संकट है वो इनका इलीगल ट्रेड है लोग इनको खाने में इस्तेमाल करते हैं लोग इनको घरों में रखते हैं ना कि इंडिया में बलकि इंटरनेशनल मार्केट में भी इनका काफी डिमांड है जिसकी वज़े से इनका बहुत ज्यादा ट्रेड होता है कच्छों की तशकरी को रोकने के लिए वह गाओं शहर और स्कुलों में जाकर लोगों को जागरूप भी कर रही है अपना जीवन जलिय जीवों के लिए समर्पित करने वाली अरोणिमा को साल 2021 में नेटवेस्ट ग्रूप ने अर्थ हिरोज एवर्ड से भी सनमानित किया है